ये कुछ देख के आपको याद आया, इससे आप बहुत अच्छे से फैमिलियर हो। जैसे अभी हम बात करेंगे Simple Present Tense की। किसकी? Simple Present Tense की। उसमें क्या होता है, पहले सब्जेक्ट होता है। सब्जेक्ट क्या होता है? जो काम कर रहा है, करने वाला। फिर उसके बाद वर्ब आता है, वर्ब क्रिया, किस इसने क्या काम किया है, उसके साथ एस या ई एस लगता है। वो कैसे लगेगा वो भी मैं बताऊंगी, किसके साथ एस लगेगा, एस लगेगा और किन के साथ नहीं लगेगा। बाद में बाकी का सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट, उसमें एडजेक्ट वो हो सकते हैं आपका एडवर्ब, एडजेक्टिव, व्हाट एवर, प्रेपोजिशंस कुछ भी हो सकती हैं। जैसे कि अभी आपका सिंगुलर है, अब सिंगुलर में क्या आता है? सिंगुलर में क्या आता है? सिंगुलर आप सब अच्छे से जानते हो, ही, शी, इट और जो भी सिंगल हैं, जैसे बॉय, गर्ल, वो सब सिंगुलर होते हैं ना, उनके साथ लगते हैं एस या ई एस। जैसे फॉर एग्जांपल शी, शी एक गर्ल की बात हो रही है तो शी प्लेज, ओके। अब प्लूरल, प्लूरल में क्या आता है? वी, दे, हाँ, या फिर women, men, children, kids, kids, ठीक है ना। ये सब किस में आता है? प्लूरल में। अगर हम किड की बात करें तो वो सिंगुलर है, किड्स बहुत सारे बच्चे हैं तो वो प्लूरल हो जाएगा ना, तो उनके साथ एस ई आई एस नहीं आता वर्ब के साथ। जैसे कि we play, kids play, they play, ठीक है। सिंगुलर में एस आई एस ऐड होता है, प्लूरल में एस आई एस नहीं लगता वर्ब के साथ। आई में भी एस आई एस नहीं लगता, यू के साथ भी एस आई एस नहीं लगता। आई प्ले, यू प्ले। ये स्टैंडर्ड पैटर्न बेटा हम हर टेंस में फॉलो करेंगे, पहले सिंगुलर, फिर प्लूरल, फिर आई, फिर यू। ओके, क्लियर? ऐसे ही अब देखो ये सेम चीज़ उन्होंने यहाँ हमें बता रखी है, जैसे कि you look tired, for example you look tired, you look, you के साथ मैंने क्या कहा था, एस आई एस नहीं लगता ना, तो नहीं लगा। आई ब्रश डेली, आई के साथ भी नहीं लगता, ठीक है। शी लुक्स टायर्ड, शी के साथ लगता है, यही बताया था ना आपको कि शी के साथ लगेगा। ये देखो टिक मारा हुआ है, इसमें क्रॉस किया हुआ है, तो शी के साथ लगेगा तो शी लुक्स। रवि ब्रशेज, क्योंकि यहाँ आई था नहीं लगा, बट सिंगुलर आ गया तो ब्रशेज लगेगा। क्लियर?